तो स्केर रूट फाइंड करना आपके लिए क्रिक हो जाएगा ठीक है तो देखते हैं हम यह कैसे यूज करेंगे सबसे पहले आपको क्या स्टेप करना होता है आपको सबसे पहले लिखना होता है solution लिखने के बाद आपने क्या करना है इसको हम हम क्या करेंगे फिर्स टाइम नीचे लिखेंगे इसको जो भी नंबर है हमारे पास 36 तो जैसे कि स्केर रूट फाइंड करना है तो हमने उपर स्केर रूट लगा रहे हैं और शुरू में डगाना है मैं अब हर वीडियो में आपको इम्पर्टन बातें बताती रहती हुं हमेशा की तरह तो अभी यहीं बतारी हूं कि आपने मीपे पर इसके नहीं हम वर्क इसे यह गाल यह जो करिए काम और यह करेंगे कारी करते हैं कि अधर कषुख को करते हैं तो के रूट वह सेम यहां पर रहेगा और जितने भी नमबर रहों को में लिखना है जैसे कि क्या है हमारे पास में आप देख सकते हैं तू और थरी और त्हीं तू टाइम्स है हम यहां पर तू करेंगे फिर 3 कितनी दफ़ा है 2 दफ़ा है तो 3 multiply by 3 लिख देंगे हम यहां पे अब नेक्स टेप में क्या करेंगे अब यह जो है यह हमारे साथ चलती रहेगी लास्ट तक ठीक है जो यह स्क्वेर रूट है अब हमने क्या करना है तू जो है फस्ट नमपर क्या है तू कितनी दफ़ा यहां पर है तू जो है दो दफ़ा है तो हम उपर तू उसकी पावर लिख देंगे multiply का sign डालेंगे और जो दूसरी हमारे पास एक section बन जाएगा और multiply जो मिडल में है वो रहे गए रहेगा ठीक है तो 3 और 3 यानिके एक हम करेंगे इनका और इनके ओपर कितनी करेंगे सकता है और और पैस सक्केर के साथ क्यूंकि स्कैर मिलते हैं हमारे पास सिर्फ यह नंबर बच्चा है 2 & 3 तो 2 multiply by 3 यह बच गया ठीक हो गया 3 2 6 यह हमारे पास इसका आंसर है आपने इस question को देखने के बाद ऐसे छोड़नी देना आपने इसकी practice भी करनी है तो इसका second second part हमारे पास है 64 64 को भी हमने same यह method follow करके इस cancel लाना है हम लोगोने solution 64 को हम लिखेंगे स्केर रूट के इंदर शुरू में इक्वल्टू का साइन लगाए इक्वल्टू का साइन लग गया ठीक हो गया अभी हमने क्या करना है 64 को क्या करना है 64 का LCM लेना है यहां पर लेते हैं 64 का LCM के लिए स्बसे च्छोटी ज फ्ली वächलिओ उससे हमें आगे जाना होता है टो सबसे छोटी वेल्य मारत ट्न है कौन सा प्जाना है जो सबसे चोटी वैल्यू में आता है तो वो 2 है 2 3s are 6 और 2 2s are 4 2 1s are 2 and 1 carry गया 2 6 are 12 2 8s are 16 2 4s are 8 2 2s are 4 and 2 1s are 2 यह हमारे पास आगया अब हम इसका क्या करना है यहां पर इसको लिखना है यह मैं अब को लिख के बता देती है इस तरह से क्या है 2 है कितनी टाइमस है 1 2 3 4 5 6 6 टाइमस है 1 2 3 4 5 and 6 सब के उपर एक ही स्केर रूट लगा देनी है अभी हमने स्केर रूट को खतम भी तो करना होता है ना लास पे लेकिन अभी नहीं करना 2 के ग्रूप बना लेते है क्योंकि स्केर को 2 पावर ही कैंसल कर सकती है यहां मैं आपको यहां सकेर हैं कि स्केर है और बना ला लगा आ यानि कि first section हो गया, यह दूसरा हो गया और तीसरा हो गया, सब में दो-दो शामिल है ना, इसलिए, first time 2 है, उपर 2 लिखेंगे, फिर multiply यह नीचे आजाएगा, फिर यह 2 लिखेंगे, power 2 आ रही है, multiply फिर 2 लिखेंगे और power 2 इसकी आ रही है, अब हम next step करते हैं, मैं यहीं पर कर लिखेंगे, तो हम इसे क्यों लिख रहे है, 2 multiply by 2 multiply by 2, 2s are 4 and 4, 2s are 8, this is our answer, part number 3 हमारे पास है, 196, सबसे पहले step यह गरेंगे, हम इसके उपर square root लगाएंगे, 196 लिखेंगे, अब हमने क्या करना है, 196 का हमने लिखेंगे, सबस्दों हमारे का लिखेंगे, 196 का upset, 196 का लोग क्रों कि लिखेंगे, 196 के एप लोग के लिखेंगे, 26 зlo, 26 अव्यारियो ने की Mu become a सबक्राइस बढ़ना सबर्ट सकता है। ले लिए लेने के बाद आपने क्या करना है जो भी आपके पास नमबर है पहले स्थाप आपने उसको इस लिखना है नेक्स आपने क्या करना है आपके आपने ऊपर स्केर रूट लगाना है और अब हमने इसके अंदर जितनी भी वैलियूस है जितने भी नमबर से लिख लेने क्योंकि जितने टाइमस हमारे पास number है उसको उतने times हमने लिख लिया है अब हमने cancellation इनकी कर देनी है और हमारे पास क्या बच्चा 2 multiply by 3 multiply by 3 अब आपके माइन में आ रहा होगा कि यह bracket की क्यूं नहीं sorry यह square root प्रचैने साफ अथा, कि यह हैं कॉंकि हमने इसको कैंसल कर दिया, अवर 2500 कर दिय से lessD, क useful इससे हम ने ऐसे हम लिखना है कि इसका था, यह है महारे पास// 18 जि अज इसके जितने भी ब्हुंत है, आपने उनको खुद और双़ स्था करना है आप जब ये method को follow करेंगे तो आपके सारे के सारे questions बिल्कुल perfect आएंगे बिल्कुल answer आप उनका match किजिएगा बिल्कुल ठीक answer आएगा आपने बस इसी method को follow करके अपनी full exercise को solo out कर लेना है अगर आप चाहते हैं कि इसका question number two और next part जितने में मैं करवा हूँ चाहती हूँ Allah Hafiz जाते जाते एक बात बताती चलो कि आपने इसकी practice करनी है एक question को three times जरूर practice करना है आपने मैं अपनी हर वीडियो में ये बात आपको बताती हूँ कि practice practice math needs a lot of practice if you not do it practice so you will not achieve your goal so please practice जरूर कीजेगा three times जरूर practice कीजेगा so मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए Allah Hafiz